तो ये कोई नया नहीं है, केंद्र सरकार जो है कोई बहुत बड़ा तोप नहीं यहाँ पे छोड़ रही है। इस प्रोजेक्ट को नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट नहीं डिक्लेयर किया मोदी सरकार ने। ये जो लिंक हो जाएगा नदी, तब दो चीजें होगी। वो बिहार को बेवकूफ बनाया गया है, बिहारियों को बेवकूफ बनाया गया है। खूब हल्ला हुआ, आज हम उस हल्ले की पोल खोल के आपको बताएंगे कहाँ बिहार को साढ़े ग्यारह हजार करोड़ और कहाँ एमपी को मिला है छिया चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ का केन बेतवा प्रोजेक्ट, और उसमें नब्बे प्रतिशत केंद्र सरकार दे रही है। उसी प्रोजेक्ट पे अब साढ़े ग्यारह हजार करोड़ रुपया देकर के वाहवाही बटोर रहे हैं, सब कुछ बिहार को ही मिल रहा है, लेकिन बिहार को मिल कुछ नहीं रहा है, बिहार को बेवकूफी बनाया, बनाया जा रहा है। तो दोनों मिला करके जोड़िएगा तो नेशनल इंपॉर्टेंस का तो प्रोजेक्ट हो गया ना, फिर आप दीजिए इसको इंपॉर्टेंस नेशनल इंपॉर्टेंस का। ये प्रोजेक्ट कब खत्म होगा, कब पूरा होगा, इसका कोई अता पता नहीं है। कौन से गठबंधन के नियम का पालन हो रहा है ये तो बिहार सरकार ही बताएगी। लॉलीपॉप दे करके बिहार सरकार का मुंह बंद कर दिया गया है, नीतीश सरकार का मुंह बंद कर दिया गया है। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के पहले बजट में वित्त मंत्री सीतारमन ने अनाउंस किया बिहार के लिए स्पेशल पैकेज का। बहुत सारे स्पेशल पैकेज अनाउंस किए गए थे और मीडिया में खूब हल्ला मचा, विपक्ष भी खूब हल्ला मचाया कि सब कुछ बिहार को ही दे दिया गया है। और उन सभी कुछ में से एक था जो Kosi-Mechi River Linking Project के नाम से साढ़े ग्यारह हजार करोड़ रुपए, ग्यारह हजार पांच सौ करोड़ रुपए बिहार को दिया गया था। खूब हल्ला हुआ। आज हम उस हल्ले की पोल खोल के आपको बताएंगे कि कैसे वो जो प्रोजेक्ट जो ग्यारह हजार पांच सौ करोड़ के नाम पे बिहार को थमाया गया है वो बिहार को बेवकूफ बनाया गया है, बिहारियों को बेवकूफ बनाया गया है। चार पांच पॉइंट इसमें है। सबसे पहला पॉइंट, ये जो प्रोजेक्ट है साढ़े ग्यारह हजार करोड़ वाला, ये यूपीए के द्वारा बनाया गया प्रोजेक्ट है, मनमोहन सिंह की सरकार के द्वारा बनाया गया प्रोजेक्ट है। दूसरा पॉइंट, ये कोई रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट नहीं है, ये एक इरिगेशन प्रोजेक्ट है, ये सिंचाई के लिए दिया गया प्रोजेक्ट है। तीसरा पॉइंट, ये कोई नया प्रोजेक्ट नहीं है, ये प्रोजेक्ट पहले से चल रहा था, बहुत पहले का पुराना प्रोजेक्ट है। पहले 40 किलोमीटर का था, अभी उसमें 76 किलोमीटर और ऐड किया जा रहा है। इसका मतलब कि प्रोजेक्ट बहुत पुराना है, ऑलरेडी चल रहा था, उस पर काम वर्किंग कंडीशन में था, उससे इरिगेशन भी हो रहा था, उसी को एक्सटेंड किया गया है, एक्सटेंशन इस प्रोजेक्ट को कह सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस प्रोजेक्ट को नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट नहीं डिक्लेयर किया मोदी सरकार ने पिछले 10 सालों से, और उसके लिए पटना हाई कोर्ट ने भी इसके ऊपर अपना वर्डिक्ट दिया है। अगर ये नेशनल इंपॉर्टेंस का होता तो उसमें 90% जो खर्च है वो केंद्र सरकार देती है और 10% राज्य सरकार देती है। आज भी ये प्रोजेक्ट नेशनल इंपॉर्टेंस का नहीं है, जबकि जो क्राइटेरिया है वो कहता है कि इसको नेशनल इंपॉर्टेंस का होना चाहिए। क्या क्राइटेरिया है, क्यों नहीं है, सब कुछ बताएंगे आपको एक एक करके। लेकिन सबसे पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो ये है कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ, ये मैं कोई ऊपर की बात नहीं कह रहा हूं, ये बात मोदी सरकार के खुद मंत्री, जल मंत्री, जिसे जल शक्ति मंत्री कहते हैं, जल शक्ति मंत्रालय ने लोकसभा में पूछे गए एक सवाल के जवाब में ये जवाब दिया है और ये सारे पोल उन्होंने खुद अपना खोला है। तो कहानी ऐसे शुरू होती है कि 19 मार्च 2020 को किशनगंज के सांसद, कांग्रेस के सांसद हैं, जिनका नाम है मोहम्मद जावेद, एकमात्र सांसद कांग्रेस के थे 2014 के चुनाव में, 2019 के चुनाव में जो हुआ था उसमें एकमात्र बिहार से सांसद थे कांग्रेस से, उनसे या फिर कह लीजिए यूपीए से एकमात्र सांसद, उन्होंने सवाल किया इस प्रोजेक्ट के बारे में और उसके जवाब में जल शक्ति मंत्रालय ने जवाब दिया कि ये प्रोजेक्ट एक्सटेंशन है, ये प्रोजेक्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट है, रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट नहीं है। एक एक करके शुरू करते हैं, इरिगेशन पे पहले आते हैं। ये प्रोजेक्ट दो दशमलव एक लाख यानी कि दो लाख दस हजार हेक्टेयर जमीन को सिंचित करने वाला प्रोजेक्ट है, न कि किसी दो नदी को, जो कि कहा जा रहा है कोसी और मोची नदी को जोड़ने वाला प्रोजेक्ट है। इसमें सबसे ज्यादा जो फायदा इससे होगा वो पूर्णिया और अररिया जिले को होगा। लगभग लगभग उनहत्तर उनहत्तर एकड़ जमीन, हजार एकड़ जमीन यहाँ पे सिंचित होगी इससे। और जो नियम है, जो सबसे पहला मैंने पॉइंट कहा कि जो नियम है उस नियम के अनुसार अगर देश के अंदर कोई भी प्रोजेक्ट दो लाख से ज्यादा जमीन को सिंचित कर रहा है तो वो नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट माना जाना चाहिए। और इसी नेशनल इंपॉर्टेंस के प्रोजेक्ट के तहत जो मध्य प्रदेश में केन बेतवा नदी को जोड़ने का जो प्रोजेक्ट चल रहा है, जो चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, वो कहाँ बिहार को साढ़े ग्यारह हजार करोड़ और कहाँ एमपी को मिला है चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ का केन बेतवा प्रोजेक्ट, और उसमें नब्बे प्रतिशत केंद्र सरकार दे रही है और दस प्रतिशत मात्र राज्य सरकार दे रही है। और बिहार के प्रोजेक्ट में नब्बे प्रतिशत, साठ प्रतिशत सिर्फ केंद्र सरकार दे रही है, चालीस प्रतिशत बिहार सरकार दे रही है। उसके बाद भी कहा जा रहा है कि बिहार को सब कुछ मिल गया। तो ये नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट बनाने के लिए आपको दो लाख चाहिए और बिहार का जो ये प्रोजेक्ट है के कोसी मोची, वो दो दशमलव एक लाख हेक्टेयर जमीन को सिंचित करेगी, फिर भी इसको नब्बे प्रतिशत अनुदान नहीं दिया जा रहा है। ये साफ साफ बिहार के साथ भेदभाव है या नहीं है, ये आप खुद सोचिए। हालांकि इससे ड्रिंकिंग वाटर वगैरह भी होता है। अब आर्गुमेंट अभी तक दिया नहीं गया, लेकिन एक पॉसिबल रीजन ये हो सकता है कि चूंकि ये प्रोजेक्ट पुराना है, चालीस किलोमीटर पहले बन चुका है और अब उसका एक्सटेंशन हो रहा है, तो पहले से जो पुराना प्रोजेक्ट था दोनों मिलाकर के दो दशमलव एक लाख हेक्टेयर जमीन सिंचित कर रहा है, नया वाला जो सिर्फ है वो अकेले नहीं कर रहा है, तो इसलिए इसको नेशनल इंपॉर्टेंस नहीं समझा जाएगा। भाई वो भी तो केंद्र सरकार नहीं बनाया है, वो भी तो सरकार ने बनाया, ये भी सरकार ने बनाया है। तो दोनों मिला करके जोड़िएगा तो नेशनल इंपॉर्टेंस का तो प्रोजेक्ट हो गया ना, फिर आप दीजिए इसको इंपॉर्टेंस नेशनल इंपॉर्टेंस का। लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं एक्सटेंशन है इसलिए हम नहीं देंगे। और मंत्री जी खुद खड़े होकर कह रहे हैं, जब उनसे पूछा गया सवाल, जब मोहम्मद जावेद ने उनसे पूछा कि क्या कोई बिहार में सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है जो कि योजना है कोसी मोची नदी को जोड़ने की, तो जवाब में मिला नहीं नहीं कोई योजना नहीं है किसी नदी को जोड़ने की, हाँ एक इरिगेशन प्रोजेक्ट है और वो भी केंद्र सरकार का नहीं बल्कि राज्य सरकार का है। ये कलई खोल रहे हैं खुद जल शक्ति मंत्री मोदी सरकार के, अपनी ही सरकार का, इस सवाल के जवाब में। तो एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन का भी मैंने बता दिया, चालीस हजार एकड़ का इकतालीस दशमलव तीस किलोमीटर। अब हो क्या रहा है, उसमें बांध बनाया जाता है, दो नदी को जोड़ने के लिए बांध बना करके बांध के सहारे जोड़ा जाता है। तो इकतालीस दशमलव तीस जो बांध कहते हैं जिसे हम, जिसको आप बहुत सारे बांध, नॉर्थ बिहार में बहुत सारे बांध बना हुआ है, एम्बार्कमेंट जिसे कहते हैं, तो वो इकतालीस दशमलव तीस किलोमीटर बना हुआ था पहले से, उसमें अब ऐड किया जाएगा छिहत्तर दशमलव दो किलोमीटर। तो उसी एम्बार्कमेंट का तो हिस्सा है ना, अलग से कैसे हो गया, टोटल हो जाएगा एक सौ सत्रह दशमलव पचास किलोमीटर। तो ये पूरा प्रोजेक्ट है, ये एक्सटेंशन है, कोई नया नहीं है। अब आ जाइए इसके टाइमलाइन पे। टाइमलाइन पे जब आइएगा तो ये प्रोजेक्ट पहली बार इसके लिए रिपोर्ट बनाया जाता है 2014 में, मार्च 2014 में नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी ने बिहार सरकार को, और ये केंद्र सरकार इसमें कुछ नहीं अभी तक है, बिहार सरकार को रिपोर्ट सौंपा कि यहाँ पे आप प्रोजेक्ट कर सकते हैं। मार्च में मनमोहन सिंह उस समय प्रधानमंत्री थे। उसके बाद बिहार सरकार ने काम करना शुरू किया, फिर मोदी की सरकार आ गई दो महीने के बाद। फिर 2016 में इस प्रोजेक्ट को फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से, पर्यावरण डिपार्टमेंट से, जल संसाधन मंत्रालय से सबसे क्लियरेंस मिलना शुरू हुआ और इनको क्लियरेंस मिला। 2019 में फाइनली इस प्रोजेक्ट को हरी झंडी दी गई और केंद्र सरकार ने उस समय उस प्रोजेक्ट को छियालीस सौ करोड़ रुपया, उनचास सौ करोड़ रुपया दिया मोदी सरकार ने 2019 में। उनचास सौ रुपया उस समय दे करके वाहवाही बटोर लिए। उसी प्रोजेक्ट पे अब साढ़े ग्यारह हजार करोड़ रुपया दे करके वाहवाही बटोर रहे हैं, सब कुछ बिहार को ही मिल रहा है, लेकिन बिहार को मिल कुछ नहीं रहा है, बिहार को बेवकूफी बनाया, बनाया जा रहा है उसी प्रोजेक्ट को। अब 2019 का शुरू किया हुआ प्रोजेक्ट है, 24 तक कुछ नहीं। अब जब नीतीश कुमार डिसाइडिंग फैक्टर में आए हैं तो फिर से सिर्फ अनाउंसमेंट हुआ है, काम कब शुरू होगा, कब लगेगा, कब पूरा होगा, कुछ अता पता नहीं है। तो ये भी इस चीज को आप ध्यान में रखिए कि ये प्रोजेक्ट कब खत्म होगा, कब पूरा होगा, इसका कोई अता पता नहीं है। इसके बाद फिर अब नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट केंद्र सरकार मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि नेशनल इंपॉर्टेंस का जैसे ही मानिएगा आपको 90% अनुदान देना पड़ेगा बिहार सरकार को, जबकि क्राइटेरिया कह रहा है कि आपको देना पड़ेगा। अब इसमें क्यों बिहार सरकार अपील करने के लिए नहीं गई है अभी तक, ये समझ से परे है। लेकिन बिहार सरकार जाए या नहीं जाए, अब क्यों मोड़ घाची वाला देखिए आप, ये अभी तांती तत्वा वाला बिहार सरकार अपील तक नहीं कर रही है।
रिजर्वेशन पे स्टे लगा दिया गया, बिहार सरकार कोई नहीं फैसला ले रही है। कौन से गठबंधन के नियम का पालन हो रहा है ये तो बिहार सरकार ही बताएगी, लेकिन बिहार के लोग गठबंधन में नहीं है। तो यहाँ पे वही हुआ, बिहार सरकार पिटीशन फाइल करे या ना करे, बिहार के एक व्यक्ति हैं अरविंद कुमार, उन्होंने पटना हाई कोर्ट में पिटीशन दायर किया कि ये नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट होना चाहिए, बिहार सरकार को 90% अनुदान केंद्र सरकार से मिलना चाहिए, फिर क्यों नहीं मिल रहा है। और उसके बाद पटना हाई कोर्ट ने 4 फरवरी 2023 को, अभी एक साल पहले 4 फरवरी 2023 को पटना हाई कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया है, केंद्र सरकार को निर्देश दिया है कि आप इसको नेशनल इंपॉर्टेंस का प्रोजेक्ट घोषित कीजिए और इसमें 90% अनुदान आप दीजिए। उसके बाद बिहार सरकार का ये दायित्व था कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाती है अगर फिर भी केंद्र सरकार नहीं मान रही है तो। तो साढ़े ग्यारह हजार का करोड़ का लॉलीपॉप दे करके बिहार सरकार का मुंह बंद कर दिया गया है, नीतीश सरकार का मुंह बंद कर दिया गया है। अब ये कोई एकमात्र रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट नहीं है कि केंद्र सरकार के भरोसे या केंद्र कोई नई टेक्नोलॉजी ला करके दे रही है। इसी बिहार ने पिछले साल ही इतना बड़ा जो भागीरथी प्रयास था, नीतीश कुमार का प्रयास था, मैं नीतीश कुमार की आलोचना नहीं कर रहा हूं, लेकिन उसी नीतीश कुमार ने इसी गंगा की नदी को फल्गु तक पहुंचाया है। पिछले साल वो प्रोजेक्ट खुला भी है, भागीरथी प्रोजेक्ट। तो ये कोई नया नहीं है, केंद्र सरकार जो है कोई बहुत बड़ा तोप नहीं यहाँ पे छोड़ रही है, बिहार सरकार ऑलरेडी ये काम कर चुकी है। गंगा की पानी को पटना से पहुंचा दिया पिंड के पानी पे गया की धरती तक, तो ये तो ऑलरेडी हो चुका है। बिहार में और भी बहुत सारे रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट है, लेकिन ये रिवर लिंकिंग नहीं है जो आपका ये दिया हुआ है कोसी मोची वाला, ये रिवर लिंकिंग नहीं। लेकिन हाँ, कोसी को घग्गर नदी से मिलाने के लिए, चुनार नदी को सोन बैराज से मिलाने के लिए, इसके लिए रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट चल रहा है। और पूरे हिंदुस्तान में, जैसे एमपी में हमने बताया सबसे महंगा जो प्रोजेक्ट है चौवालीस हजार छह सौ पाँच करोड़ का, वो बिहार केंद्र सरकार ने उनको दिया है। पूरे हिंदुस्तान में लगभग 30 ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं जो प्रोजेक्ट या तो अभी पास हुए हैं या प्रोसेस में है, जो देश के अलग-अलग हिस्सों में दो नदियों को मिलाने का प्रोजेक्ट चल रहा है। अब इन सबके बीच एक और डिबेट था, जिस डिबेट के ऊपर लोगों का ध्यान सबसे ज्यादा गया। डिबेट ये था कि ये जो लिंक हो जाएगा नदी, तब दो चीजें होगी। एक तो जहां पे सूखा है वहां पे सूखा नहीं रहेगा। सबसे पहली बात कि उत्तर बिहार में सूखा नहीं होता है, मोची नदी में कम पानी होती होगी लेकिन सूखा नहीं रहता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो एकदम डंके की चोट पे बोला जा रहा था कि ये नदी को लिंक कर देंगे तो जो कोसी नदी का ज्यादा पानी है वो चला जाएगा मोची में, तो बाढ़ नहीं आएगी। ये आर्गुमेंट है, और ये आर्गुमेंट कैसे कितना खोखला है ये आप ऐसे जानिए कि इस नदी के अंदर, कोसी नदी के अंदर एक दिन में, जैसे उदाहरण के लिए अगर आप देखिएगा तो अभी 7 जुलाई को जो डेटा है उसमें तीन लाख छियानवे हजार क्यूबिक, क्यूसेक पानी उसमें बहता है, बहा है, यानी कि पर सेकेंड होता है 3 लाख वर्ग आ, आ, जो क्यूसेक होते हैं वो बहते हैं।
तीन लाख छियानवे हजार। इस तीन लाख छियानवे हजार में से जो पहले से प्रोजेक्ट था, जो चालीस इकतालीस दशमलव इकतालीस दशमलव तीस किलोमीटर का था, जिसका नाम था आपका ईस्टर्न कोसी मेन कैनाल, ये इसका नाम था। ये जो पहले से बना हुआ है वो ऑलरेडी पंद्रह हजार क्यूसेक रोक चुका है, यानी कि तीन लाख छियानवे हजार में से पंद्रह हजार क्यूसेक रोक चुका है जो पुराना प्रोजेक्ट है चालीस किलोमीटर वाला। अब ये जो नया प्रोजेक्ट है जो साढ़े ग्यारह हजार किलोमीटर का है, वो कितना पानी रोकेगा आप अंदाजा कीजिएगा, मात्र पाँच हजार दो सौ सैंतालीस क्यूसेक पानी को रोकेगा वो। यानी कि अगर आप पुराने वाले को और नए वाले को, पुराना वाला पंद्रह हजार, नया वाला पाँच हजार दो सौ सैंतालीस, दोनों जोड़ दीजिएगा, तब भी बीस हजार दो सौ सैंतालीस क्यूसेक पानी रोकेगा। और कोसी की क्षमता कितनी है? तीन लाख छियानवे हजार। बीस हजार माइनस कर दीजिए छियानवे में से, तीन लाख छियानवे में से, तब भी कोसी में तीन लाख छिहत्तर हजार क्यूसेक पानी बहेगा। ईंट के मुंह में जीरा। आप तीन लाख छियानवे में से बीस हजार कम के भी कर करके कम करके भी क्या कर लीजिएगा, और बीस में से पंद्रह तो पहले ही कम है, तो मिला जुला के कहें कि तीन लाख इक्यासी हजार में से पांच हजार क्यूसेक, तीन लाख इक्यासी हजार क्यूसेक पानी में से पांच हजार पानी निकाल लीजिएगा, रोक दीजिएगा, तो क्या फर्क पड़ जाएगा, क्या बाढ़ रुक जाएगी? लेकिन ऐसे प्रोजेक्ट किया जा रहा है जैसे लगता है कि ये हो जाने के बाद तो उत्तर बिहार में कोसी में बाढ़ ही नहीं आएगी। ये सरासर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, बिहार सरकार को बनाया जा रहा है, बिहार के जनता को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। लेकिन News Hunters जब तक है तब तक ऐसे बेवकूफ़ न तो बिहार सरकार को हम बनने देंगे और न ही बिहार की जनता को बनने देंगे। बिहार सरकार बेवकूफ़ बनना है, गठबंधन का धर्म पालन करना है, जो करना है करे, लेकिन News Hunters एक एक रिपोर्ट आप तक पहुंचाता रहेगा। बिहार के, बिहार का नागरिक होने के नाते, बिहारी होने के नाते और बिहारी पे गर्व करने के लिए कुछ जरूरी जो भी योगदान हो सके वो करने के प्रयास में बने रहिए News Hunters के साथ। नमस्कार।